कितना मस्त का पोहा मैंने बना के तैयार किया है। तो चलिए मैं बनाती हूँ आज पोहा। तो देखिए दोस्त, ये है थोड़ा सा चूड़ा लिए हैं, हम बिहार में चूड़ा बोलते हैं, आप लोग पोहा ही बोलते हैं इसको, कुछ लोग तो ऐसे चूड़ा भी बोलते हैं। ये कटी हुई धनिया और एक कटी हुई प्याज छोटे छोटे टुकड़े में, और ये थोड़ी सी हरी मिर्च है कटी हुई एक। तो मैं अब पोहे को धुल लेती हूँ पानी से, इसमें पानी डालूँगी एक गिलास। देख सकते हैं मैंने एक गिलास पानी डाल दी और अच्छे से मैंने एक और गिलास पानी दे के आपको दिखाती हूँ धो के। मैं इसको अच्छे से धो के पाँच मिनट रख दी थी। पाँच मिनट में देखिए कितना अच्छा हो गया है पोहा, पूरा खिला खिला सा अच्छा लग रहा है देखने में भी। अब मैं इसमें डालूँ, डालती हूँ एक दो चम्मच छोटी चम्मच से नमक अपने सामग्री के हिसाब से, और थोड़ी सी हल्दी पाउडर आधी चम्मच बड़ी चम्मच है, अपने सामग्री के हिसाब से ही नमक हल्दी डालें। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। मैं इसमें डालूँगी तीन चार चम्मच छोटी चम्मच से चीनी। चीनी तो पोहे के लिए कंपलसरी है दोस्त, इस चीनी डालने से बहुत ही अच्छा बनता है पोहा। तो अब मैं देख सकते हैं एक कढ़ाई चढ़ा रखी हूँ गैस पे, और गैस का फ्लेम ऑन है, और मैं इसमें तेल डाल रही हूँ, डाल दी हूँ कढ़ाई में। अब ये तेल भी पक चुका है तो मैं इसमें प्याज डाल दी। देख सकते हैं ये प्याज है, मैं इसके एक कटी हुई प्याज थी छोटी छोटी पीस में, तो मैं इसको डाल दी। अब ये मैं चिनिया बादाम ही इसी में डाल दूँगी, क्योंकि एक ही साथ दोनों चीज़ फ्राई होके रेडी होगा और जल्दी से जल्दी मेरा पर पोहा बन के रेडी हो जाएगा, समय की बचत होगी, इसलिए मैंने दोनों के एक साथ डाल दी। और अलग-अलग भी आप फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए पोहे, और ये पोहे में ही मिला दी मैंने ये कटी हुई हरा मिर्च। तो मैं उसमें अब पोहे को इसमें थोड़ी सी दो मिनट के बाद पोहे को डाल रही हूँ। देख सकते हैं दो मिनट उसको फ्राई की, हल्की फ्राई करनी है, हल्की उतना नहीं, पोहे में एक साथ ही हर कुछ फ्राई होती है। तो देख सकते हैं मैं इसको मिला के अच्छे से फ्राई करूँगी। और मेरे चैनल में आप बने रहें अच्छे से और देखिए पूरी वीडियो स्किप किए हुए, बहुत ही अच्छा जो पोहे का फ्राई ये recipe है। तो देख सकते हैं मैं इस तरह से अब मेरा ये रेडी हो गया है। मैं इसमें डालूँगी कुछ किशमिश के दाने, क्योंकि बच्चों को बहुत किशमिश पसंद है, तो मैं इसमें किशमिश डाल दी कि किशमिश भी पोहे के लिए कंपलसरी है, आप किशमिश डाल सकते हैं और नहीं भी डाल सकते हैं, और फ्रूट ड्राई फ्रूट है कोई तो डाल सकते हैं आप, अच्छे लगते हैं। तो मैं सिर्फ किशमिश डालने वाली हूँ आज। तो देखिए मैं किशमिश को बीच बीच से छोटे छोटे टुकड़े बना ली, दो पीस मतलब दो टुकड़े में एक किशमिश को कट कर ली हूँ, ताकि उसमें थोड़ा नमक और चीनी का टेस्ट अंदर चले जाए, तो किशमिश भी नमकीन लगेगा खाने में, इसलिए। तो अब ये धनिए का थोड़ा सा पत्ता है, मैंने कट करके रखी थी, मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ। देख सकते हैं आप, मैं धनिया का पत्ता इसमें अब इसको अच्छे से चलाती रहूँगी।
मीडियम फ्लेम में है मेरा आँच चूल्हे का जल रही है जो, वो मीडियम फ्लेम में रखी हूँ और मैं इसको एक मिनट और भूनूँगी। बहुत समय नहीं लगती है काफ़ी, बहुत जल्दी पोहे बन के रेडी होती है और बहुत ही कम समय में मैं इसको बनाई हूँ। देख सकते हैं आप, मेरा पोहा बन के रेडी हो गया है। मैं अब इस थाली में थोड़ा सा निकाल ली हूँ। अब मैं इसमें धनिया पत्ता डाल रही हूँ। देख सकते हैं कितना अच्छा पोहा बन के रेडी हुआ है। तो दोस्त, मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे हो, पसंद आया हो तो सब चैनल को लाइक एवं शेयर ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए।